संक्रांत से एक दिन पहले मनाया जाता है भोगी का त्यौहार। इस दिन भोगी की भाजी बनाई जाती है, जिसमें अलग-अलग तरह की सीजनल सब्जियां डाली जाती हैं। इस भाजी को कई तरीके से बनाया जाता है, पर आज मैं बिना प्याज लहसुन की पारंपरिक भोगी की भाजी बनाना बता रही हूँ, जो खासकर महाराष्ट्र में बनती है। इसमें बिल्कुल भी हम प्याज और लहसुन का उपयोग नहीं कर रहे हैं। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आगे आने वाले वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। तो भोगी की भाजी बनाने के लिए इस मौसम में जो जो भी सब्जियां अवेलेबल है वो सब हम ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है Drumstick, Flower, ताज़ा मटर, गाजर, बीन्स, थोड़ी मूंगफली, आलू, Val Papdi, बैंगन। इसके अलावा आप इसमें और जो भी सब्ज़ी आपके पास है वो डाल सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक पैन के अंदर डालेंगे एक चम्मच खसखस और इसको ड्राई रोस्ट करेंगे। हम एक मसाला बना के रख लेंगे पहले, जो हम बाद में सब्जियों में डालेंगे। तो जो सब्जियां हैं उन्हें हम पहले से ही काट के रख लेंगे और ये मसालों को बनाने के लिए पहले खसखस को रोस्ट कर लेंगे। जब इसका हल्का सा रंग चेंज हो जाएगा तो इसको अलग प्लेट में निकाल लेंगे। खसखस के बाद लिया है यहाँ पे मैंने किसा हुआ आधा कटोरी खोबरा, सूखा खोबरा, इसको भी हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो हल्का सा खोबरे का रंग बदलेगा तो इसको अलग प्लेट में निकाल लेंगे। ये थोड़ा थोड़ा सा रंग बदल रहा है इसका, खोबरा का रंग बदल गया है तो इसको भी मैं अलग निकाल लेती हूँ। खोबरे के बाद हम डालेंगे इसमें एक चौथाई कटोरी के करीब तिल, इसको भी भून लेंगे, हल्का सा तिल का रंग चेंज हो जाए। तो ये तिल भुन गया है, इसे भी अलग निकाल लेती हूँ। अब ये जो हमने भून के रखा था इन सभी चीज़ों को एक मिक्सर पॉट में डाल के इनका हम पाउडर बना लेंगे। इस तरीके से मैंने जो खसखस था, तिल था और खोबरा था उसको पीस लिया है, इसे हम अलग रख लेंगे, इसे आगे हम सब्जी में डालेंगे। अब हम एक गैस पे कढ़ाई रखेंगे, उसमें डालेंगे तीन चम्मच के करीब तेल। तेल थोड़ा गर्म हो जाए उसके बाद हम इसमें डालेंगे राई। राई के साथ ही डालेंगे थोड़ा हींग, थोड़ा कड़ी पत्ता और डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। मसाले को एक बार फटाफट मिला लेंगे और इसके बाद हम इसमें डालेंगे सब्जियां। तो जो सब्जियां पकने में ज़्यादा समय लगता है वो सब्जियां पहले डाल लेंगे और जो सब्जियां जल्दी गलती है जैसे कि गाजर है वो हम बाद में डालेंगे। तो यहाँ पे मैं जो Val Papdi है, बीन्स है और जो Flower है, मटर है, ये सब पहले डाल रही हूँ।
मूंगफली है वो भी इसमें डाल देंगे। ये मूंगफली को मैंने थोड़ा पानी में भिगो के रखा था, वो भी इसमें डाल दिया है। इसके अलावा आप इसमें हरा भरा रहता है जो मटर, वो भी डाल सकते हैं, बोर मिलता है वो भी डाल सकते हैं। जो सब्ज़ी है अवेलेबल उसे डाल दीजिए, जो नहीं है तो कोई बात नहीं। तो इनको मिक्स कर लेंगे और पहले इनको ढककर थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। तो यहाँ पे मैं ढक देती हूँ और थोड़ी देर इनको पकने देते हैं। बीच बीच में चेक भी करते रहेंगे और इसको हिलाते रहेंगे। अभी यहाँ पे जो हमने खसखस का, तिल का और खोबरे का पाउडर पीस के रखा था वो इसमें डाल देंगे। यहाँ पे मैं तीन से चार चम्मच डाल रही हूँ। इसके साथ ही यहाँ पे मैं डालूंगी दानिया चकूट, जिसे मूंगफली का पाउडर भी बोलते हैं, यानी मूंगफली को भून के छिलका उतार के उसको मिक्सी में पीस लिया था, तो ये मूंगफली का पाउडर भी इसमें डाल दिया है। अब जो बाकी की सब्जियां थी वो भी मैं इसमें मिला रही हूँ। जो Drumstick था, Gajar, आलू, बैंगन, वो सब भी इसमें डाल देती हूँ। इन सभी भाजियों को हमें अच्छे तरीके से मिलाना है, क्योंकि जो इसमें हमने मसाला डाला है वो सब इन भाजियों पे परत आ जाए, इस तरीके से इन्हें अच्छे तरीके से मिला लेना है। अब इसमें डाल देंगे नमक, साथ में थोड़ा लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे आधा चम्मच मैं लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, तीखा ज़्यादा चाहिए तो डाल सकते हैं। साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ डेढ़ चम्मच गोड़ा मसाला। तो जो भोगीची भाजी महाराष्ट्रियन स्टाइल में बनाई जाती है उसमें ये गोड़ा मसाला तो ज़रूर डलता है। इसके बाद इसमें डाल रही हूँ मैं डेढ़ कटोरी पानी। बहुत पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालना है, सब्ज़ी को पकाना है और अगर ज़रूरत लगेगी तो और पानी डाल देंगे। तो पहले यहाँ पे मैंने डेढ़ कटोरी पानी डाला है, इसे मिक्स कर लेंगे, थोड़ी देर ढक देंगे और इसको पकने देंगे। तो एक बार मैं सभी सब्जियों को अच्छी तरीके से मिला लेती हूँ। गैस का फ्लेम एकदम लो पे रखा है, इसे ढक देती हूँ, थोड़ा चार से पाँच मिनट इसे पकने देते हैं। बीच बीच में हमें हिलाते रहना है और देखना है अगर पानी की और ज़रूरत है तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहेंगे। एक साथ बहुत पानी डाल के नहीं हमें इसे पतला करना है। भाजी को चेक करते रहेंगे, अगर पानी की ज़रूरत है तो थोड़ा थोड़ा पानी करके डालते रहेंगे जब तक कि जो सभी सब्जियां हैं वो गल नहीं जाए। तो मैं थोड़ा पानी और डाल रही हूँ और इसको मिला लेती हूँ। साथ ही यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा गुड़, आधा चम्मच के करीब ही गुड़ है, इसे भी मिला लेंगे और फिर से मैं इसको ढक के पकने दूंगी जब तक कि सब्जियां पूरी गल नहीं जाए। भोगीची भाजी हर जगह अलग-अलग तरीके से बनाई जाती है। जो पारंपरिक भाजी बनाई जाती है वो थोड़ी सूखी सी रहती है, वो बहुत ग्रेवी या बहुत रस्सा उसमें नहीं रहता है। तो यहाँ पे मैं आपको सूखी ही भाजी बनाकर बता रही हूँ। तो अभी मैं इसी तरीके से थोड़ी-थोड़ी देर में खोल के चेक करती रहूँगी, पानी सूख रहा है, सब्जियाँ गली है या नहीं। ये प्रोसेस तब तक करना है जब तक कि सभी सब्जियाँ अच्छी तरीके से गल नहीं जाए। तो अभी मैं फिर से इसको मिला रही हूँ और चेक कर लेते हैं कि भाजी गली है या नहीं। तो Gajar तो गल गया है हमारा, आलू को भी चेक कर लेते हैं।
हम्म, आलू थोड़ा भी कच्चा है तो इसको फिर से मैं ढक देती हूँ और पकने देती हूँ। तो हमें यही करना है, सब्ज़ी में थोड़ा थोड़ा पानी डालना है, उसको हिलाते रहना है, ढक के पकाते रहना है जब तक कि सभी सब्जियाँ अच्छे तरीके से गल नहीं जाए। ये देखिए सभी पानी को सब्ज़ी ने सोख लिया है और इसको एक बार फिर से मिला लेते हैं। अभी फिर से मैं एक बार आलू चेक कर लेती हूँ। ये पकाते हुए भाजी मुझे हो गए हैं प-, दस से पंद्रह मिनट, तो आलू हो गया है, ये सब्ज़ी हो गई है हमारी। अभी इस पे मैं डाल देती हूँ कोथिम्बीर यानी हरा धनिया और इसको भी मिला लेती हूँ। तो ये हमारी जो भाजी है वो बन गई है। तो अभी गैस को कर देती हूँ बंद और आइए इस भाजी को हम सर्व कर लेते हैं। तो ये हमारी भोगीची भाजी है वो बनकर तैयार है। सब जगह ये भाजी अलग-अलग तरीके से बनाई जाती है, तो आप जिस तरीके से आपके यहाँ बनती है वैसे कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने जो पारंपरिक भाजी है वो बनाना बताया है और जो सब्जियाँ हैं वो जो आपको अवेलेबल है वो डाल सकते हैं। अगर कोई सब्ज़ी नहीं है तो कोई बात नहीं, हमें ये भोग बनाना है और भगवान को लगाना है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा और कमेंट करना ना भूलिएगा।